और इस बीच में बड़ी ख़बर की तरफ रुख करते हैं बताते चले की ट्रक ड्राइबरों ने फिर जाम लगा दिया है। करने की मांग की है बता दे कि कल ही देर रात ग्रीमंत्राले में बाचीत हुई देर वारता के बाद ही आपको बता दे कि ये कानून को रोक दिया गया कि इस हिट एंडरन कानून को फिलाल अभी लागू नहीं किया जाएगा लेकिन उसके बाद भी अजमेर में ट्रक जाम किया गया है यह वो तज़्वीरे हैं कि ट्रक जाम करने की बाद लंबी कतारे लगी हुई इस खबर पर हमारे समवादाता अश्चोग जुड़े बाटी अश्चोग देर रात समझाने के बाद भी यह जाम अभी तक लगा लगा हुआ है क्या और जानकारी जी बिल्कुल सावर जो कस्बा है उसके पास जबीर कोटा राजमार्ग है वहाँ पर यह जाम लगाया गया है बताया जा रहा है कि सभी से समझाईश की जारी है आपको बता दें जो सरकार ने हैं उसको कानून पर फिलाल जो है रोक लगा दी लेकिं ड्राइवर तक यह जो ब जो है जाम लगाया था हाला कि पुलिस प्रशासन की ओर से लगातार उनसे समझाईश की जारी है लेकिन जाम चूंकि बड़ा हाईवे है तो ऐसे में इस हाईवे पर जो है लगातार गाडिया निकलती है नगातार गुजरती है तो अगर कुछ ड्राइवर भी अगर ट्रक करके खड़े हो जाते हैं और जाम लगाए थे तो लंबी कातारे यहाँ पर आवशक रूप से लग जाती है तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए पुलिस प्रशासन भी तुरंत मुक्य पर पहुंचा और सभी से समझाईश करते हुए आला कि सभी को समझाईश करते इसमें क्योंकि ट्रक चालक है उनको थोड़ा समझने में समय लगेगा उनको जो पदादीकारी है उनके निर्देश के बाद ही जाम खोलेंगे तो उनका कहना है कि जब तक निरस्त नहीं किया जाता है इस कानून को तब तक उनका जो आंदुलन जारी रहेगा फिलाल जो है समझाईश का दोर जारी है उनका यह कहना है कि हमारे जो पदादीकारी है उनकी और से जो निर्देश मिलेंगे उसी तहट हम जो है कारवाई करेंगे जी बिल्कुल लेकिन अशोक All India Motor Transport Congress से कल रात ग्रिमंत्राले बे बात हुई और उसके बाद प्रावधानों के प्रावधानों को अभी लागू नहीं किया जाएगा और उसके बाद All India Motor Transport Congress से बातचीत के बाद ही कोई फैसला लिया जाएगा आप जैसा बोलने हैं तो क्या अभी चलते यह जाम लगाया गया है फिलाल समझा इसके बाद हो सकता है कि आदे गंटे गंटे के पीच में उनके पास फोन आ जाया है बहुत बहुत शुक्री आशुक तमाम जानकारे देने के लिए